फ्रेंड्स, आज जो है इस वीडियो में हम जो है वो इंपॉर्टेंट चैप्टर्स डिस्कस करने वाले हैं कि R.K.Sharma से जो है वो हमें क्या इंपॉर्टेंट चैप्टर्स पढ़ने चाहिए। प्री के लिए जो है वो हमें सिलेक्टेड चैप्टर्स पढ़ने हैं। अगर आपका प्री क्लियर हो जाए तो मेंस के लिए जो है वो आप पूरी R.K.Sharma पढ़ डालिएगा, लेकिन प्री के लिए जो है वो हमें सिलेक्टेड चैप्टर्स पढ़ने हैं, ठीक है। वो एक्चुअली क्या है कि R.K.Sharma में 20 से 21 चैप्टर हैं, तो एक वीडियो में कवर कर पाना जो है वो मेरे लिए मुश्किल होगा, वीडियो जो है वो ज़्यादा बड़ी हो जाएगी, ठीक है ना, आप लोग देखेंगे भी नहीं। तो 3 से 4 मिनट की वीडियो है, वीडियो को लाइक शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा, 50 लाइक तो मार ही दीजिएगा, ठीक है ना। तो R.K.Sharma के क्या क्या इंपॉर्टेंट चैप्टर्स हैं इस वीडियो को देख के आपको पता चल ही जाएगा, और 2-3 पार्ट और बनेंगे R.K.Sharma में, ठीक है ना, जिसमें सारे चैप्टर्स जो है वो मैं कवर कर डालूंगा। सिर्फ मैं इंडेक्स से आपको बताऊंगा कि क्या क्या पढ़ना है, बुक खोल खोल के जो है वो मेरे लिए पॉसिबल नहीं है, आपको बता रहा हूँ, और ना ही जो है वो आप देख पाएंगे। तो सिर्फ इंडेक्स से बता दूंगा कि इंपॉर्टेंट चैप्टर्स कौन है। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। उससे पहले अगर आपने वीडियो को लाइक नहीं किया है तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा अगर चैनल पे नए हैं तो।
देखिए, ये बुक जो है वो मेरे पास एग्रीकल्चर एट ए ग्लांस की R.K.Sharma की है। अब ये जो है वो है मेरे पास 22 रिवाइज्ड एडिशन। अब आप लोग मार्केट में पूछ लीजिएगा क्या इसका नया रिवाइज आ रहा है या नहीं आ रहा, अगर आपके पास नहीं है तो। लेकिन मेरे पास जो है वो 22 रिवाइज एडिशन है। इस बुक का कवर देख लीजिएगा, अगर आपके पास नहीं है तो ये ख़रीद लीजिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं। देखिए, मुझे जो है वो इस वीडियो को बनाने में कम से कम 1 से 1.5 घंटा लगा है, तो मैं चाहता हूँ कि आप लोग जो है वो वीडियो को 3 से 4 मिनट तो देख ही सकते हैं। अपना 3 से 4 मिनट जो है वो इस वीडियो को देखने में लगा दीजिए। देखिए, जब भी हम कोई बुक पढ़ते हैं ना, तो उस बुक का जो है वो पहला चैप्टर आपको ज़रूर पढ़ना चाहिए, चाहे आप कोई नॉवल पढ़ रहे हो या फिर आप जो है वो अपनी कंपटीशन की बुक पढ़ रहे हो, क्योंकि पहला चैप्टर जो है वो राइटर सबसे अच्छा लिखता है, ठीक है ना। राइटर चाहता है कि पहले चैप्टर को अगर कोई भी व्यूअर उनका पढ़े तो वो जो है वो पूरी बुक पढ़े। तो पहला चैप्टर ऑब्वियसली R.K.Sharma का भी जो है वो बेस्ट है। यहाँ पे जो है वो पूरा हम देख रहे हैं कि ये पूरा ही चैप्टर जो है वो आपको कवर करना है। अब ये मत कहिएगा कि पूरा चैप्टर बता दिया है तो सारे चैप्टर जो है वो आपको पूरे पढ़ने हैं, नहीं, इसमें जो है वो आपको पूरा चैप्टर पढ़ना है, क्योंकि हम यहाँ पे देख रहे हैं कि आपकी सारी गवर्नमेंट स्कीम्स जो हैं वो आपकी दे रखी हैं, जैसे प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना हो गई, ठीक है, और जो हमारा सॉइल हेल्थ कार्ड स्कीम हो गई, ठीक है, परंपरागत कृषि विकास योजना हो गई या किसान चैनल हो गए, ये सारी स्कीम्स जो है वो दे रखी हैं जो बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है। और जो ICAR के बारे में जो है वो कुछ इंपॉर्टेंट दे रखा है, Indian agriculture, Indian Indian agriculture ICAR की हिस्ट्री दे रखी है, ICAR की माइलस्टोन, ऑर्गेनाइजेशन सेटअप दे रखा है। ये सब जो है वो पूछा जा सकता है, क्योंकि प्री में जो है वो हमको कंफर्म नहीं रहता कि क्या पूछने वाले हैं, ठीक है। तो ICAR का जो है वो पूछा जा सकता है। तो पहला चैप्टर जो है वो बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, पूरा पढ़ना है आपको, ठीक है ना। तो अगर आपके पास नई बुक है तो उसमें देख लीजिएगा, क्योंकि मेरे पास जो है वो 22 रिवाइज एडिशन है इसका, ठीक है। जैसे ग्रीन रेवोल्यूशन हो गया, ठीक है, और इसके बारे में जो है आप और भी देख लीजिएगा, सारी स्कीम्स जो हैं वो पहले चैप्टर में कवर कर रखी हैं। तो पहला चैप्टर जो है वो आपको पूरा पढ़ना है, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, ठीक है ना। पहला चैप्टर जो है वो प्री के लिए भी और मेंस के लिए भी वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है।
चलिए अब बात कर लेते हैं दूसरे चैप्टर की, यानी बेसिक्स ऑफ क्रॉप प्रोडक्शन की, ठीक है ना। इसमें प्री में जो है वो ज़्यादा इंपॉर्टेंट चैप्टर नहीं है ये जो है, लेकिन शुरुआत का जो है वो आपको पढ़ना ही पड़ेगा। जैसे basic principles of crop production हो गई, ठीक है ना, क्लासिफिकेशन ऑफ क्रॉप्स हो गई, क्लासिफिकेशन बेस्ड ऑन सीजन, जैसे खरीफ क्रॉप जो है वो कौन से सीजन में उगाई जाती है, रबी क्रॉप कौन से सीजन में उगाई जाती है, जो हमारी कमर्शियल क्रॉप्स हैं वो कौन से सीज़न में उगाई जाती हैं, ठीक है ना, वो सब जो है वो इस चैप्टर में दे रखा है, ठीक है। आप जो है वो यहाँ तक पढ़ सकते हैं, जैसे हमारा ये यहाँ तक जो है वो आप इसको कवर कर सकते हैं, क्योंकि बाद में जो है वो जैसे oil percentage of oil seed crops, recommended seed rate of oil crops, ये ये जो है वो आपका, आप जैसे ये देख रहे हैं ना, ये ये जो है वो आपका प्री में इतना इम्पोर्टेंट नहीं है, ये ये जो है वो आप छोड़ सकते हैं, लेकिन यहाँ तक जो है वो आप कवर कर लीजिएगा, ठीक है ना। जैसे इसमें leading state in production and area of crops दे रखा है, ठीक है ना, climatic requirement of field crops, ये सब चीज़ें तो आपको पढ़नी ही पड़ेगी, ठीक है, इसके बिना काम नहीं चलेगा। लेकिन ये चैप्टर जो है वो आप यहाँ तक पढ़ सकते हैं, यहाँ तक जो है वो आप कवर कर सकते हैं प्री के लिए। बाकी अगर प्री में आपका जो है वो सिलेक्शन हो जाए तो आखिरी का ये भी पढ़ लीजिएगा, ठीक है। तो सेकंड चैप्टर हमें पूरा नहीं पढ़ना, बस हमें जी पार्ट तक पढ़ना है सेकंड चैप्टर, यानी बेसिक्स ऑफ क्रॉप प्रोडक्शन। अब बात कर लेते हैं थर्ड चैप्टर की। देखिए थर्ड चैप्टर जो है वो मेंस और प्री के लिए जो प्री के लिए इतना जो है वो हम इंपॉर्टेंट नहीं कह सकते, लेकिन मेंस के लिए जो है वो बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। देखिए थर्ड चैप्टर जैसे मॉडर्न कंसेप्ट्स ऑफ टिलेज हो गया, tillage and tilth, type of tillage, objectives of tillage, ठीक है ना, ऐसे क्वेश्चन जो है वो आपको शायद ही देखने को मिले प्री में। लेकिन जैसे ये हमारे पार्ट हो गए cereal crops, rice, wheat, maize, ठीक है ना, इनके बारे में बेसिक्स जो है वो आप कवर कर सकते हैं। ऑयल सीड क्रॉप्स हो गई, ग्राउंडनट, सनफ्लावर, ठीक है ना, इनके बारे में आप जो है वो पढ़ सकते हैं। पोटैटो जैसे कमर्शियल क्रॉप्स, जैसे एक क्वेश्चन आपसे पूछ लिया कि इन सब में जो है वो कमर्शियल क्रॉप्स कौन सी है, ठीक है, आपको ऑप्शन दे दिया पोटैटो और सनफ्लावर दे दिया, ठीक है ना, और लेंटिल दे दिया। इसमें से आपसे पूछ लिया कि कमर्शियल क्रॉप्स कौन सी हैं, तो आपको पता होनी चाहिए ना कमर्शियल क्रॉप्स कौन सी होती हैं, ठीक है। अब अब बात याद बात आती है कंसेप्ट ऑफ इरिगेशन। देखिए इसमें से भी जो है वो प्री में ज़्यादा कुछ खास पूछा नहीं जाता, तो आपको अगर स्किप करना है तो आप जो है वो स्किप कर सकते हैं, लेकिन अगर आपने जो है वो पढ़ लिया है तो पढ़ लिया है, इसको रिवाइज़ कर लीजिएगा, ठीक है ना। लेकिन प्री में जो है वो इतना पूछा नहीं जाता, शुरुआत का थोड़ा पढ़ लीजिएगा। Concept of irrigation, water resources in India, scheduling of irrigation, ठीक है, इतना जो है वो ज़्यादा इंपॉर्टेंट है नहीं तो ये, लेकिन मेंस के लिए जो है वो आपका इंपॉर्टेंट है, ठीक है ना चैप्टर। लेकिन प्री के लिए जो है जितना मैंने बताया है कि आप जो है वो क्रॉप्स पढ़ लीजिएगा, उतना ही जो है वो आपके लिए इंपॉर्टेंट है। चलिए अब बात करते हैं इसका आगे का पार्ट, ठीक है ना, वाटरशेड मैनेजमेंट हो गया या फिर टाइप्स ऑफ वाटरशेड हो गया, वाटरशेड मैनेजमेंट, ये सब जो है वो मेंस के लिए भी इंपॉर्टेंट है और प्री के लिए भी इंपॉर्टेंट है, तो आप लोग जो है वो देख लीजिएगा।
एक्चुअली तीसरा चैप्टर जो है वो थोड़ा ज़्यादा ही बड़ा है, इसमें आप लोग देख सकते हैं, ठीक है ना। और हमारा जो है जैसे resources development plan, watershed development, ठीक है ना, इसमें से शायद ही कोई क्वेश्चन जो है वो कभी प्री में पूछा गया हो, लेकिन मेंस में पूछा जा सकता है, ठीक है। अब जैसे विंड इरोजन हो गया, टाइप्स ऑफ इरोजन हो गया, तो इनमें से जो है वो एक दो क्वेश्चन बनेंगे, लेकिन आप जो है वो इसको अगर स्किप करना चाहें तो आप लोग जो है वो इसको प्री के लिए स्किप कर सकते हैं। मेंस के लिए जो है वो मैं पूरा पढ़ना बताता ही हूँ कि मेंस के लिए जो है वो आपको पूरी बुक पढ़नी है और उसको रिवाइज़ करना है, लेकिन सिलेक्टेड पढ़ना है प्री के लिए, ठीक है ना। तो थर्ड चैप्टर कवर हो गया। अब हम बात कर लेते हैं फोर्थ चैप्टर की, यानी एग्रीकल्चर मेट्रोलॉजी की, ठीक है। तो इसमें से जो है वो आप मेरे ख्याल से अगर आपको जो है वो ये चैप्टर स्किप करना हो, आपको नहीं पढ़ना हो तो काम चल जाएगा, क्योंकि यहाँ पे जो है वो हम देख सकते हैं कि ये चैप्टर इतना नहीं है इम्पोर्टेंट। लेकिन agro climatic zones of India, ठीक है ना, ये थोड़ा पढ़ लीजिएगा, क्योंकि ये चैप्टर जो है वो, ये टॉपिक जो है वो इम्पोर्टेंट हो सकता है, agro climatic zones of India, ठीक है। ये चैप्टर में से बस agro climatic zones of India पढ़ लीजिएगा, बाकी और कुछ इंपॉर्टेंट नहीं लग रहा मुझे। अब बात कर लेते हैं हम सॉइल साइंस, ठीक है। देखिए पिछले साल भी जो है वो क्वेश्चन डायरेक्टली पूछा गया था, जैसे सॉइल के ऊपर, जैसे हमारी ब्लैक सॉइल हो गई, लेटरल सॉइल हो गई, ठीक है, रेड सॉइल हो गई, इनके ऊपर क्वेश्चन बनते ही बनते हैं। तो मेरे ख्याल से ये पूरा पांचवा चैप्टर जो है वो आपका प्री के लिए इंपॉर्टेंट है। पूरा पांचवा चैप्टर जो है वो आपको प्री के लिए पढ़ना पड़ेगा। तो मैंने जो है वो आज पूरे पांच चैप्टर जो है वो R.K.Sharma से कवर कर दिए हैं, ठीक है ना। कौन कौन सी चीज़ें पढ़नी है, कौन कौन से चैप्टर पढ़ने हैं, तो अगले चैप्टर अगले वीडियो में जो है वो मैं आगे यानी छः से लेकर दस तक जो है वो चैप्टर्स कवर कर दूंगा आपके। इस वीडियो में जो है वो अगले चैप्टर्स कवर करवाना मेरे लिए पॉसिबल नहीं है। तो आप लोग जो है वो मेरे वीडियो को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा।